सब्सक्राइब कीजिए वीडियूब चाल्ड को और बेल आइकन दवाईए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए नमस्कार दस्तों मैं हूँ मान और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि या आप इस तरह किसी भी फोटो या ब्लैंक डॉक्मेंट में टेक्स्ट कैसे एड़ कर सकते हैं फोटोप की मदद से तो यहां यह बहुत पी सिंपल और एजी है करना और बस आपको सबस से पहले करना होगा किसी भी फोटो या इमेज को लोड अपने फोटोप में और फिर एक बार जब आपकी फोटो हो चाहे लोड या ब्लैंक डॉक्मेंट में अगर आप क्रेट करना चाहते हैं तो भी आप कर पाएंगी तो एक बार फोटो या ब्लैंक डॉक्मेंट आज आन यह है अपना चैनल का नाम तो बस और टाइप करने के बाद आप फॉंट के कलरों को भी चेंज कर सकते हैं इस तरह से आप फॉंट के कलरों को भी चेंज कर पाएंगे आसानी से तो एक बार आप चूज कर लें उसके बाद कर लीजिए ओके बटन प्रेस और प्रेस करने के बा drop-down function का यूज सिर्के आप font style भी चेंग कर पाएंगे अपने Photoshop में तो जी है बहुत ही simple और easy है यह करना हो चलिए दोस्तों अब जो दूसरा text feature है यह तो था horizontal तो अब आपको मैं बताने जा रहा हूँ vertical text आप किस तरह add कर पाएंगे तो बस आपको वापस जाना होगा तूल बार में और चूज करना होगा वर्टिकल टेक्स टाइप इसे चूज करने के बाद आपको क्लिक करना होगा किसी blank area पर add up type कर दीगी जिस भी वर्ड का टाइप करना चाहते हैं easily तो easily आपका जो text होगा वो वर्टिकली टाइप होगा आपके डोकुमेट में और इस तरह सेम पिछली बार के तरह ही आप text का size, color और font चेंज कर पाएंगे आसानी से तो चलिए दोस्तों धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए और ऐसे ही अगले वीडियो देखने के लिए हमारे सब्सक्राइब कर लीजेगा और इस वीडियो को आप लाइक भी कर सकते हैं